कोलेश्टाल समेर इन पांच रोगों को दूर रखते हैं संत्रे जैसा दिखने वाला ये फल डाइट में करें सामिल नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों वैसे तो फल और सब्जिया कोई भी हो सेहत के लिए फाइदे मन ही होती है डाइट में इन्हें सामिल करने से सरीर हेल्थी और फिट रखता है और इससे बीमारिया दो रहती है मौसम में बदलाव के कारण अक्सर लोग बीमार पड़ जाते हैं इसलिए खास दूर से इम्मुनिटी स्ट्रॉंग बनाने के लिए डाइट मोग कुछ फल और सब्जियां जरूर सामिल करने चाहिए इन्ही में से एक फल है किन्मुग संत्रेव जैसे दिखने वाला ये फल सेहत बहुत ही फाइदी मन होता है और उसमें कई गंभीर मिमारियां दूर हो जाती है हो जाना इसके सेवन से इम्मुनिटी तो पड़ती ही है साथ ही कोलेस्टाल और खराब पाचन जैसी समस्याओं से चुट्टारा मीलता है आए चाहते हैं किन्मो खाने के फाइदे क्या-क्या देए पहला है कोलेस्टाल रखे कंट्रोल हाई कोलेस्टाल के समस्या में किन्मो खाना काफी फाइदेमन साबित हो सकता है और यह बैड कोलेस्टाल से लड़ने में काफी कारगर है ऐसे में रोजना इसका सेवन कर आप दिल की बिमारियों के जोखिन को भी कम कर सकते है अगला है हट्डियों को बनाए मजबूर इसके अलावा डाइट में किन्मो को सामिल करने से आप अपनी बोन हेल्थ को दुरूस्ट कर सकते हैं दरसल इसमें भरपूर माक्रा में टैलसियम पाया जाता है जो आपकी हट्डियों को इस्ट्रांग बनाने में मदद करता है अगला है हीमोगलोबिन लेबल बढ़ा है वहीं सरीर में खूं की कमी होने पर भी किन्मो खाना बहुत ही फायदे मत होता है और यह आयरन का अच्छा सोर्स है ऐसे में आप इसका जूस भी पी सकते हैं आप इसे फूट चार्ट में एड़ करके भी खा सकते हैं अगला है इम्मुनिटी बूस्ट करें विटामिन सी से भरपोर किन्मुन आपकी लो चल लही इम्मुनिटी को भी तेजी से पूस्ट करने में मदद करता है पता दें कि वाइरल फिवर खसी जुका आज में इसका सिवन आपको बहुत फायदा पुक्चा सकता है अगला है पाचन रखे दूस्त इतना ही नहीं किन्मुन खने से आपका डेशिजिसन सिस्टम भी बढ़िया रहता है इससे पेट में बनने वाली गैस अफारा और खट्टी डगार से रहत मिलती है मौसम बदलने पर अकसर कई लोग बदहस्मी की समस्या से परसान रहते हैं ऐसे लोगों के लिए ये एक बहुत ही बढ़ी आफल है